हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों, अब काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। Applied Mathematics का एग्जाम जो आपका इलेवेंथ मार्च को है, इंग्लिश का एग्जाम आपका फिनिश हो चुका है। यानी अब जो पूरे साल आपने जो मेहनत करी थी Applied Mathematics के एग्जाम के लिए, जो पढ़ाई करी थी, उसके रिजल्ट का टाइम आ चुका है कि जो आपने अब तक पढ़ा है, जो आपने अब तक समझा है, उसको आप पेपर पे किस तरह से उतार कर आते हो ताकि एग्जामिनर आपको अच्छे से अच्छे नंबर दे सके, पूरे से पूरे नंबर दे सके। अब ये टाइम, अ, हमारे पास जो मिलता है, आज 25 तारीख है, तो 25 तारीख से आज एक्चुअली, अ, 24 की शाम ही है, तो मैं ये video शाम को अपलोड कर रहा हूँ। आप आज रिलैक्स कीजिए, खूब रिलैक्स कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कल से आप लेकिन अपनी पढ़ाई स्टार्ट कीजिए, और किस तरह से स्टार्ट कीजिए कि आपका पूरा का पूरा सिलेबस अच्छे तरह से आप कवर कर सको, अच्छे से अच्छे आप प्रैक्टिस कर सको। तो जो, अ, मेरे हिसाब से मैंने कुछ स्ट्रेटेजी आप लोगों के लिए बनाई है, उसको अगर आप फॉलो करें तो उसको फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपने अपने लिए कोई स्ट्रेटेजी बनाई है तो वो सबसे बढ़िया है, क्योंकि अगर आप अपने लिए कुछ प्लान करते हो कि मेरे को ऐसे करना है, मेरे को ऐसे करना है, तो वो प्लान आप ज़्यादा अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट कर सकते हो। लेकिन फिर भी अगर कुछ डाउट है तो जो मैं बता रहा हूँ उसके हिसाब से भी आप चल सकते हो। तो अब यहाँ पर क्या स्ट्रेटजी रहेगी, क्या रहेगी, तो देखिए सबसे पहले तो अगर हम नंबर ऑफ़ डेज़ की बात करें तो 25 तारीख से अगर आप स्टार्ट करते हो तो 25, 26, 27, 28, फिर उसके बाद सीधा 1 से लेकर 10, यानी टोटल मिलाकर हमारे पास कितने दिन हैं? टोटल मिलाकर हमारे पास 14 डेज़ है। एक मैंने यहाँ माइनस किया हुआ है, क्यों माइनस किया हुआ है? बीच में भाई एक फेस्टिवल आ रहा है और बहुत, अ, प्रसिद्ध फेस्टिवल है, ऑलमोस्ट सभी लोग उसको मनाते हैं, ठीक है। वो दिन एक मैंने माइनस किया हुआ है, वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप उसको माइनस करना चाहते हो, उस फेस्टिवल को मनाना चाहते हो, या फिर आप उस दिन भी अपनी पढ़ाई कर सकते हो, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि फेस्टिवल तो बाद में भी आते रहेंगे। हाँ, लेकिन अगर आप उसको एंजॉय करना चाहते हो तो उसको भी एंजॉय भी कर सकते हो। जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ वो फेस्टिवल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा, आप उस दिन खूब एंजॉय करोगे, कोई टेंशन वाली बात बिल्कुल भी नहीं होगी। तो टोटल मिलाकर अभी मैं मान के चलता हूँ कि आप एंजॉय करेंगे, होली भी मनाएंगे बढ़िया से। 13 डेज़ आपके पास हैं। अब इस 13 डेज़ में आपको करना क्या है, आपको क्या करना है, होली 8 तारीख की है तो आपको 8 तारीख से पहले अपना सब काम कंप्लीट करके रखना है, ताकि होली की कोई टेंशन ही ना रहे। मनाओगे तो ठीक है, नहीं मनाओगे तो भी कोई बात नहीं, ठीक है। तो हमारे पास डेडलाइन क्या है, 8 मार्च तक की डेडलाइन है कि 8 मार्च तक हमें अपना सिलेबस पूरा करना है। उसके बाद जो बाकी के दिन बचेंगे 9 और 10, उसका ही बताऊंगा क्या करना है। लेकिन फिलहाल हम इसको टारगेट करके चलते हैं कि 8 मार्च तक आपको करना क्या है। तो यानी टोटल मिलाकर हमारे पास दिन बचे 11। अब इन 11 दिनों के अंदर आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। किस तरीके से करना है उसके बारे में बात करते हैं।
अगर स्टूडेंट्स की हम कैटेगरी देखें, देखो तीन तरह के स्टूडेंट हमेशा से रहे हैं और हमेशा रहेंगे, चाहे कितना भी पुराना टाइम हो और चाहे कितना भी आप एडवांस हो जाओ, ये तीन स्टूडेंट हमेशा अपनी प्रेजेंस देते रहेंगे और हमेशा देते रहेंगे। कौन से? जिन्होंने भाई अभी तक कुछ स्टार्ट ही नहीं करा है, टाइप वन स्टूडेंट, ठीक है, जो अभी तक अपनी दुनिया में थे, बस पेपर की जब डेट शीट मिली होगी ना तब शायद थोड़ा सा पैनिक बटन दबा होगा, लेकिन तब भी स्टार्ट तब भी नहीं किया होगा। अब क्योंकि एग्ज़ाम देना है, अब और कोई ऑप्शन तो है नहीं, एग्ज़ाम देना है, सब्जेक्ट ले रखा है, तो आपको अब स्टार्ट करना पड़ेगा। या अगर किया भी है तो बहुत थोड़ा थोड़ा स्टार्ट किया है, एग्जामिनेशन की जब डेट शीट आई होगी तब से थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट किया होगा। तो हम ये मान के चलते हैं कि जीरो या बहुत कम परसेंटेज ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं करा है। टाइप टू स्टूडेंट जिन्होंने लगभग लगभग सिक्सटी सेवेंटी परसेंट अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया है, कुछ पक्का कुछ कच्चा इस तरह का, मतलब लगभग लगभग टच सब कुछ कर रखा है, लेकिन अभी पूरी तरह कॉन्फिडेंट नहीं है कि हमें इस सिलेबस इस टॉपिक के अंदर ये वाला, मतलब किसी एक टॉपिक के लिए बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कंफर्टेबल नहीं है कि भाई हम इसको कर ही देंगे। और तीसरे टाइप के स्टूडेंट है, ये भी हमेशा रहे हैं, हमेशा रहेंगे, और जो कि अपना काम बिल्कुल टाइमली करते रहते हैं, रेगुलर स्टडीज़ करते हैं, और डेट शीट आने तक क्या जब उनके प्री बोर्ड स्कूल के होते हैं ना तब तक अपना सिलेबस वो बिल्कुल निपटा चुके होते हैं, टेंशन फ्री होते हैं। लेकिन एग्ज़ाम की टेंशन तो फिर भी सबको रहती है, चाहे आपने सब कुछ कर रखा हो और बिल्कुल भी कुछ ना कर रखा हो, टेंशन तो भैया टेंशन है। लेकिन उस टेंशन को हम कैसे कर सकते हैं, इतना टाइम मतलब इस बार दिया हुआ है सीबीएसई ने आपके Applied Mathematics के लिए, बाकी का मुझे पता नहीं, Applied Mathematics के एग्ज़ाम के लिए या मैथमेटिक्स के एग्ज़ाम के लिए इतना टाइम आपको सीबीएसई ने दिया है ना, बड़े आराम से मैं कहता हूँ आप कछुए की चाल से भी चलोगे तो भी आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर लोगे। कैसे करोगे, चलो उसको देखते हैं। सबसे पहले हम टाइप वन स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं जो इस समय सबसे ज़्यादा टेंशन में होंगे, यार क्या करें सर, किसी तरीके से बस पास हो जाए, कुछ पास होने का जुगाड़ हो जाए, तो उसके लिए आपको क्या करना है, या तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको जो वन शॉट सीरीज़ है डिटेल में आपको सिर्फ वही video देखने हैं जिसमें वन शॉट देखने के बाद भी अगर कुछ कन्फ्यूज़न लगे कि ये वाला टॉपिक मुझे और अच्छे तरीके से समझना है तो उसके आप डिटेल्ड वीडियोज़ देखो। अदरवाइज़ आप वन शॉट सीरीज़ देखो। वन शॉट सीरीज़ के अंदर आपको सारे के सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, और उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस भी हमने कर रखे हैं समझाने के लिए ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। फिर भी अगर लगता है कि कोई टॉपिक ज़्यादा अच्छे तरीके से क्लियर नहीं हुआ तो उसको जो डिटेल्ड video है, क्योंकि डिटेल्ड video तो फिर डिटेल ही होता है, तो उसको आप जाके देखेंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा, लेकिन सारे डिटेल में देखने की ज़रूरत नहीं है। या फिर आप ये काम कर सकते हैं कि आप हमारा जो पक्का पास बैच जो भी हमने लॉन्च किया है, ठीक है, आज ही लॉन्च किया है, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि क्लासेस कल या परसों से हम स्टार्ट कर देंगे, होपफुली कल से स्टार्ट कर देंगे क्योंकि टाइम ज़्यादा हमारे पास नहीं है। तो ये आप पक्का पास बैच ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी डिटेल, उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप वो कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं।
अब डे वाइज अगर मैं बात करूं, सबसे पहले दिन आपको क्या करना है, क्या देखना है, वन शॉट सीरीज देखना है, ठीक है। डिटेल video सिर्फ उसकी देखना है जिस टॉपिक में कुछ कंफ्यूजन बचा रह जाए। तो आपको पहले दिन क्या करना है, पहले दिन आपका दो टॉपिक आपको कवर करने हैं, एक number quantification and numerical application जो आपका पहला चैप्टर है, और एक न्यूमेरिकल इनइक्वलिटी। मतलब एक इस एक दिन में आपको सिर्फ ये दो चैप्टर कंप्लीट करने हैं, इसके अलावा कुछ नहीं। ये दो चैप्टर वन शॉट से आपको देखने, कंसेप्ट को समझना है, कंसेप्ट को समझ के जो क्वेश्चन मैंने वहाँ पर कराए वो करने हैं, प्लस जो आपके पास बुक अवेलेबल है, सीबीएसई हैंडबुक है, एम एल अग्रवाल है, आर डी शर्मा है, जो भी बुक आप यूज़ करते आ रहे हो उसी बुक से आपको इन्हीं दो टॉपिक के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। एक अपनी कॉपी बना लीजिए अलग से और उसमें इनका जो प्रैक्टिस है वो करना स्टार्ट कर दीजिए। प्लस जो भी आप उसमें फार्मूलाज वगैरह लिख रहे हैं अपने, अगर आपने अभी तक नोट्स नहीं बनाए हुए हैं तो आप नोट्स उसको साथ साथ आप बना लीजिए। वन शॉट आप देखोगे, वीडियोस देखोगे, उसके साथ साथ आप फार्मूले के नोट्स बना लीजिए। वैसे फार्मूले की पूरी पीडीएफ मैंने gaur classes की जो ऐप है उस पर भी अपलोड कर रखी है, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। पहला दिन हुआ हमारा, दोनों टॉपिक मतलब बड़े आराम से आप कर सकते हो, कोई बिल्कुल पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आप सुबह शाम दोपहर जो भी आप टाइम डिसाइड करोगे, दो दो तीन तीन घंटा आप बैठोगे ना, आपने दो दो ढाई घंटा सुबह बैठ लिए, दो ढाई घंटा दोपहर में बैठ लिए, दो ढाई घंटा रात को बैठ लिए, ये दोनों टॉपिक आपको आराम से कंप्लीट आप कर लोगे। उसके बाद जब आप डे टू पर आओगे तो आपको मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट, सिर्फ ये दो टॉपिक करने हैं और कुछ नहीं करना, ठीक है। दो दोनों टॉपिक आप करोगे, यानी चैप्टर थर्ड और chapter fourth, book wise chapter अलग हो सकते हैं, टॉपिक ध्यान रखना। मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट दोनों टॉपिक एक दूसरे से रिलेटेड है, मतलब आप डिटर्मिनेंट बिना मैट्रिक्स के कर ही नहीं सकते हो। और कुछ क्वेश्चंस ऐसे मिक्सअप होके आते हैं जिसमें मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट दोनों का यूज़ होता है, तो आप ये दोनों टॉपिक आप इकट्ठा एक ही दिन के अंदर आप इसको फिनिश करो, अपने बुक उठाओ, उसमें से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, ठीक है। उसके बाद फिर तीसरा दिन आप आओगे तो बीच में जो कैलकुलस वाला पार्ट है छोड़ दो उसे भी, उसका लास्ट में बताता हूँ क्या करना है आपको। फिर उसके बाद करनी है प्रोबेबिलिटी, सिर्फ एक टॉपिक करना है प्रोबेबिलिटी। उसके अंदर तीन चार टॉपिक है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन और फिर पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। ये चार डिस्ट्रीब्यूशन आपको वहाँ पर करने हैं, समझने हैं, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, इनफ। एक दिन के अंदर आप बड़े आराम से इसको भी ख़त्म करोगे। मैंने लिखा उसी हिसाब से कि आपने अभी तक कुछ नहीं करा है, आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हो तो भी आप एक दिन के अंदर इन चैप्टर्स को ईजिली कंप्लीट कर सकते हो। फोर्थ डे के अंदर आप जाओगे तो इन्फ्रेंशियल स्टेट्स पाँच नंबर का ये है, टाइम सीरीज छः नंबर का है। ये दोनों टॉपिक, टाइम सीरीज तो अगर मैं कहूँ कि आप मुश्किल से एक घंटा भी नहीं लगेगा इसको आप फिनिश कर लोगे। यानी जो वीडियोस में मैंने क्वेश्चन बताए हैं उसी तरह के क्वेश्चन आप दो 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 क्वेश्चन और एक्स्ट्रा कर लोगे, टाइम सीरीज आपका कंप्लीट हो जाएगा। इन्फ्रेंशियल स्टेट्स ज़्यादा लंबा टॉपिक ये भी नहीं है, तो ये दोनों टॉपिक आप इजीली नेक्स्ट डे के अंदर फिनिश करो।
उसके बाद चलते हैं डे फाइव। अब डे फाइव पे Financial Mathematics करना है, इसके दो पार्ट हैं, दो पार्ट आप कह सकते हो या दो चैप्टर आप कह सकते हो, ठीक है। एक पार्ट के अंदर आप परपेचुटी, सिंकिंग फंड और ईएमआई कर लोगे। दूसरे पार्ट के अंदर आप nominal rate of return, effective rate of return, CAGR और डेप्रिसिएशन, ये दोनों टॉपिक आप कर लोगे। एक दिन आपको ये करना है और एक दिन दूसरे वाला करना है। दो दिन के अंदर Financial Mathematics पंद्रह मार्क्स का आपका ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। जो पहले दो चैप्टर थे ये ग्यारह मार्क्स के हैं, मैट्रिक्स डिटरमिनेंट दस का है, प्रोबेबिलिटी भी दस का है, ये ग्यारह के हो गए दोनों, और ये फिफ्टीन मार्क्स का हो गया। उसके बाद फिर आप सेवन्थ डे पे जाओगे तो आपको करना है LPP, linear programming problem, graph वाले क्वेश्चंस हैं। आप अगर आप हर टाइप के दो दो तीन तीन क्वेश्चन भी कर लोगे इजीली, आप video को देखो, समझो और उसी तरह के दो दो तीन तीन क्वेश्चन और कर लो, एलपीपी आपका कंप्लीट हो जाएगा। मन लगाकर अगर पढ़ाई करोगे ना तो बिल्कुल जो मैंने यहाँ पर डेज बताए ना उसके हिसाब से आप बिल्कुल कंप्लीट कर सकते हो। बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी तक कुछ भी नहीं करा है कोई बात नहीं, जीरो पर हो कोई बात नहीं, लेकिन अब जो मैं बता रहा हूँ ना उसके हिसाब से आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना। अगर अब भी नहीं जागोगे तो फिर कुछ नहीं है। आपका ये जो टॉपिक है यानी ये सात दिन तक, इन सात दिन के अंदर आप अपना सिक्सटी फाइव मार्क्स का टॉपिक कवर कर लोगे। अगर आपको लगता है कि बहुत है आपके लिए तो यहाँ से आप sample paper करना स्टार्ट करो, लेकिन अगर आप चाहते हो कि कुछ और मार्क्स थोड़े बहुत जितने भी हो सकते हैं, दो चार पाँच दस मार्क्स जितने और बटोर सकते हो, और बस बटोरने की हम कोशिश करते हैं क्योंकि दिन आपके पास हैं, अभी दिन आपके पास है, ये प्लस पॉइंट आपके पास है। तो आप क्या करोगे, next day try to do easy concept of differentiation and application of derivative. तो आपको डिफरेंशिएशन थोड़ा ज़रूर समझना पड़ेगा, क्योंकि बिना डिफरेंशिएशन के ना तो आप एओडी कर सकते, ना इंटीग्रल कर सकते, ना डिफरेंशियल इक्वेशन कर सकते। डिफरेंशिएशन में आपको टाइम थोड़ा देना पड़ेगा, टॉपिक ज़्यादा लंबा नहीं है, ज़्यादा डिफरेंशिएशन नहीं है। अगर आप वन शॉट अच्छे तरह से देख लोगे ना और प्रैक्टिस कर लोगे साथ साथ क्वेश्चन, तो डिफरेंशिएशन आपका हो जाएगा। और उसके बाद जब एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में जो ईजी ईजी टॉपिक्स हैं, जैसे आपने कुछ क्वेश्चन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के कर लिए, कुछ क्वेश्चन मैक्सिमम मिनिमा के कर लिए, और कुछ क्वेश्चन आपने लास्ट में जो रेवेन्यू रेवेन्यू फंक्शन वाली एक्सरसाइज है उसके आपने कुछ क्वेश्चंस कर लिए। प्रोड्यूसर वो तो प्रोड्यूसर सरप्लस तो इंटीग्रल में चला जाएगा, यहाँ पर हाँ, कॉस्ट फंक्शन और रेवेन्यू फंक्शन जो हम निकालते हैं, ये वाली जो लास्ट की दो एक्सरसाइजेज है, अगर ये आपने कर ली तो यहाँ से आप तीन चार दो मतलब कुछ ना कुछ नंबर आपको यहाँ से ज़रूर मिल सकता है। उसके बाद फिर आप नेक्स्ट डे करेंगे तो यहाँ भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं करना, आप लोग इंटीग्रल्स या डिफरेंशियल इक्वेशन में जो जो आपको आसान चीज़ें लगती है एक बार आप वन शॉट देख लेना, उसमें वन शॉट देखने से आपको पता लग जाएगा क्या क्या चीज़ें आपको ईजिली समझ में आ रही हैं। जो आपको ईजिली समझ में आ रही है बस उन्हीं टाइप के जो क्वेश्चन हैं उनकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना। और इंटीग्रल्स में भी लास्ट की जो दो एक्सरसाइज है ना वहाँ से क्वेश्चन जरूर कर लेना, डेफिनेटली क्वेश्चन वहाँ से आएगा, दो या तीन या चार नंबर का क्वेश्चन वहाँ से ज़रूर आएगा, ठीक है। डिफरेंशियल इक्वेशन और सॉरी इंटीग्रल्स की लास्ट के दो एक्सरसाइज और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के लास्ट के दो एक्सरसाइज जरूर आपको कर लेनी है, कोशिश करनी है। आपको मैं बता रहा हूँ पाँच छः नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। कंसेप्ट भी कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है।
उसके बाद डिफरेंशियल इक्वेशन पे आएंगे। डिफरेंशियल इक्वेशन में जो पहली तीन चार एक्सरसाइजेज हैं बिल्कुल सिंपल एक्सरसाइजेज हैं। लास्ट वाला जो टॉपिक है ग्रोथ एंड डीके मॉडल, आप कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप उसको स्किप कर दो। तो जितना मैंने ये बताया, जो मैंडेटरी मैंडेटरी पार्ट बताया ना, डिफरेंशियल इक्वेशन की स्टार्टिंग की चार एक्सरसाइज, इसकी लास्ट की दो एक्सरसाइज, इसकी भी लास्ट की दो एक्सरसाइज, डिफरेंशिएशन तो वो तो आपको समझना पड़ेगा, उसके बिना तो कुछ है ही नहीं। इतना भी अगर आपने कर लिया तो पाँच छः सात नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। ये फिफ्टीन मार्क्स का टॉपिक है, लेकिन मैं कहता हूँ कि पाँच नंबर भी आपको यहाँ से मिल जाए, सपोज़ पाँच नंबर भी आपको मिल जाए और बाकी की जो सिक्सटी फाइव मार्क्स हैं इसकी आपने सही से तैयारी कर ली, सिक्सटी फाइव प्लस में फाइव सेवेंटी और प्लस जो भी आपको आपके स्कूल से मिले होंगे पंद्रह सोलह सत्रह अठारह वो ऐड कर लो, इतने नंबर आपके आ जाएंगे। और इतने नंबर अगर आप इन दस बारह दिनों की मेहनत में अगर ले आते हो तो मैं कहूँगा कि बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात है। और आप लोग भी कहोगे कि इन दस बारह दिनों के अंदर अगर इतने नंबर आ जाए, इससे थोड़ा सा दो चार कम भी आ जाएंगे तो भी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अगर आपने पूरे साल नहीं पढ़ा है, पूरे साल मौज मस्ती मारी है, अभी थोड़ा सा आप डेडिकेटेड हो जाओ, अभी थोड़ा सा टाइम दे लो ताकि आपको ये मार्क्स मिल जाए और डेफिनेटली मिल जाएंगे। ठीक है, कुछ भी ऐसा नहीं है इसमें कि बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, स्पेशली जो स्टार्टिंग के जो चैप्टर्स है, स्टार्टिंग का जो सिक्सटी फाइव मार्क्स है, बड़े आराम से आप कर सकते हो। अब बचे हमारे पास क्या दिन, नौ दिन हो गए यहाँ पर, अभी भी दो दिन बचे हैं, अभी भी दो दिन बचे हैं, ग्यारह दिनों की डेडलाइन थी हमारी। उन दो दिनों के अंदर आपको क्या करना है, हर रोज़ कम से कम दो सैम्पल पेपर कर लेने हैं। एक आप सुबह कर लो, एक आप रात को कर लो, या जैसा भी आप कन्वीनियंट फील करो, दो पेपर आप ज़रूर कर लो। उन दो पेपर से आपको आइडिया लग जाएगा कि भाई अब आपको कितनी चीज़ों की ज़रूरत हो रही है, मतलब कि किस टॉपिक के अंदर और थोड़ा सा मेहनत करनी है। जब आप ये ग्यारह दिन कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद नेक्स्ट डे एट मार्च आ जाएगा, यानी होली फेस्टिवल आ जाएगा। अब आप मनाओ ना मनाओ वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर भी हमारे पास उसके बाद भी दो दिन बचेंगे। जहाँ पर आपको लगता है कि ये सैम्पल पेपर करने के बाद जिस टॉपिक में आपको लगता है कि अभी इस टॉपिक में कमी है, उस टॉपिक को आप रिवाइज़ करो और रिवाइज़ करने के बाद जो अगले दो दिन हमारे पास हैं उसके अंदर फिर कम से कम कम से कम दो सैम्पल पेपर तो आप और कर लो। इतना अगर आप कर लोगे, और डेफिनेटली कर लोगे, बिल्कुल कर लोगे, बस अपने ऊपर भरोसा रखो कि हम कर सकते हैं। अभी तक कुछ नया नहीं किया किया कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आज से स्टार्ट करो, अभी से स्टार्ट करो, और ये इतना जो मैंने काम बताया ना, इतना आप करना स्टार्ट कर दो और आप डेफिनेटली इतना स्कोर आप कर सकते हो। अब हम चलते हैं जो टाइप टू या टाइप थ्री स्टूडेंट्स हैं, तो उनके लिए सेम स्ट्रेटजी आप फॉलो करेंगे। बस अपनी जितना आपने कर रखा है उसके हिसाब से अपनी पेस थोड़ा बहुत आप कम ज़्यादा कर सकते हो। ठीक है, मेरे हिसाब से अगर आप चलोगे तो मैं आपको ये कहता हूँ कि पहले आप क्या करना है, आपको भी जो वन शॉट्स हैं उन्हीं से आपको अपना कंसेप्ट रिवाइज़ करना है। वो जहाँ पर अगर लगता है कुछ डिटेलिंग की ज़रूरत है उसके लिए डिटेल video देखने हैं।
डे वन वही नंबर क्वांटिफिकेशन, न्यूमेरिकल एप्लीकेशन और न्यूमेरिकल इनइक्वलिटीज़, इसके क्वेश्चंस आपने करने हैं। कुछ क्वेश्चंस आपने ऑलरेडी कर रखे होंगे, थोड़ा सा और प्रैक्टिस करना, कुछ चैलेंजिंग क्वेश्चन लेना, ठीक है, कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चंस लेना जो आपको चैलेंज करें कि हाँ हम ये क्वेश्चन हमें करना चाहिए जो आपने पहले क्वेश्चन ना करे हों, या कुछ पहले भी अगर करे भी हो तो कुछ difficult type of questions practice करना, ताकि आप एग्जाम के लिए अपने आप को और अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर सको। सेकेंड डे मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट, बहुत क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, ठीक है, जो भी आप बुक करोगे नेट पर मिल जाएंगे आपको, और जो मैंने वीडियोस डाल रखी हैं उसके अंदर भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस कर रखे हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज़ चला रहे हैं उसके अंदर भी आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो जो भी आप वीडियोस आप देखोगे, आप वीडियो के आंसर को मत देखो, पॉज करो वीडियो को, अपने आप सॉल्व करो, उसके बाद फिर मैच करो कि आंसर आपका मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। थर्ड डे पर आप प्रोबेबिलिटी के साथ टाइम सीरीज़ भी कंप्लीट करो, क्योंकि टाइम सीरीज़ आपने पहले किया हुआ है तो इसमें ज़्यादा टाइम आपको लगना नहीं है। बस प्रोबेबिलिटी में जो भी टाइम लगेगा प्रोबेबिलिटी के अंदर लगेगा, तो इस दिन के अंदर आप प्रोबेबिलिटी और टाइम सीरीज़ कंप्लीट करो। नेक्स्ट डे के अंदर आप आओगे फोर्थ डे में इन्फ्रेंशियल स्टेट्स और साथ साथ एलपीपी, ये दोनों टॉपिक एक दिन के अंदर आप कंप्लीट करो। उसके बाद डे फाइव पर आप जाओगे तो Financial Mathematics आप लोगों को पूरा एक ही दिन के अंदर ख़त्म करना है, क्योंकि आप लोगों ने पहले किया हुआ है, थोड़ा बहुत पहले थोड़ा बहुत किया हुआ है, तो आप इजीली एक दिन के अंदर ख़त्म कर सकते हो। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट सिक्स डे पर चलते हैं, तो इसमें आपको डिफ्रेंशिएशन, डिफ्रेंशिएशन में अगर थोड़ा टाइम देना पड़ जाए एक्स्ट्रा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल आप स्ट्रॉन्ग करके चलो और उसके साथ साथ फिर एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव उसी दिन के अंदर ख़त्म करने की कोशिश करो। सेवन्थ डे पर आप जाएंगे तो सेवन्थ डे पर आप इंटीग्रल्स करो, लंबा टॉपिक है, टाइम टेकिंग है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर भी जो बात वही है कि क्वेश्चंस आप ऐसे करो जो आपको चैलेंजिंग लगे, क्वेश्चन जो आपको चैलेंज देगी मुझे सॉल्व करके दिखाओ, उन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करो अगर आपने ऑलरेडी अच्छे से पहले कर रखा है, ठीक है। बिल्कुल भी ये मान के मत चलो कि आप हंड्रेड परसेंट अभी प्रिपेयर हो, बेशक आपने हंड्रेड परसेंट सारा सिलेबस कर रखा हो, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कर रखा हो, लेकिन अपने आप को बिल्कुल मान के मत चलो कि आप बिल्कुल कंप्लीटली प्रिपेयर हो। कोई ना कोई क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम में कुछ नया आ जाए, तो इसलिए जितना डिफरेंट वैरायटी के क्वेश्चन आप कर सकते हो ना, उतना डिफरेंट वैरायटी के क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। डिफरेंशियल इक्वेशन लास्ट डे के अंदर डिफरेंशियल इक्वेशन छोड़ा है तो कुछ अगर बचा कुछ है यहाँ से हिस्सा होगा तो आप यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हो, क्योंकि डिफरेंशियल इक्वेशन ज़्यादा टाइम टेकिंग टॉपिक है नहीं, ठीक है। लास्ट की जो एक्सरसाइज है बस उसमें ही आपको टाइम लगेगा, बाकी जो स्टार्टिंग की एक्सरसाइजेज हैं वो आप बड़े इजीली इसको कंप्लीट कर सकते हो। यानी मोटा मोटा कुल मिलाकर अगर हम देखें तो आठ दिनों के अंदर आप अपना सिलेबस सारा का सारा रिवाइज कर सकते हो चैप्टर वाइज। उसके बाद फिर हमारे पास दिन बचते हैं तीन, नौ, दस और ग्यारह। अब इन तीन दिनों के अंदर कम से कम आप कोशिश करो कि एक दिन के अंदर आप तीन सैम्पल पेपर फिनिश कर लो।
तीन अगर कहीं भी नहीं भी कर पाते हो, कम से कम दो तो करने ही करने हैं। दो से नीचे मत चले जाना, दो से नीचे मत चले जाना। तीन पेपर मैं कह रहा हूँ, लेकिन अगर तीन में आप मान लो नहीं कर पाते हो, किसी एक दिन नहीं भी कर पाते हो, कोई बात नहीं। वैसे अगर आप स्लॉट बना के चलोगे ना तो आप इजीली कर लोगे। जब भी आप सुबह उठते हो, अपना सुबह का टाइम एक बनाओ, नाश्ता वाश्ता करके बैठो, अपना तीन घंटे का टाइम निकालो, उसके बाद फिर टाइम कुछ तीन चार बजे के आसपास का टाइम निकालो, उसके बाद फिर एक पेपर आप रात को कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपका टाइम शेड्यूल, आपका जो रूटीन होगा उसके हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो, वो आप ज़्यादा बेटर कर सकते हो। लेकिन कम से कम दो तो करने हैं, दो से नीचे बिल्कुल नहीं जाना है। यानी यहाँ से कुल मिलाकर अगर आपने इन तीन दिनों के अंदर छः सात सैंपल पेपर भी कर लिए, आपको अपनी स्पीड पता चल गई कि आपकी स्पीड इतनी है, आपको अपनी गलतियाँ भी पता चल गई कि किस किस टॉपिक में अभी आपको प्रॉब्लम हो रही है, कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी भी आपको परेशान कर रहे हैं। तो उसके बाद फिर आपके पास आठ नौ दस तीन दिन बचते हैं, ठीक है। आठ को फिर आप होली सेलिब्रेट करो या ना करो, नौ और दस आपके पास बचता है। तो आठ, इन आठ नौ दस के अंदर आपको अपनी गलतियां पता चल गई कि मेरी ये गलती हो रही है, इस टॉपिक में गलती हो रही है, तो उस टॉपिक से वो गलती या वो फार्मूला जो आपको परेशान कर रहा था उसको एक बार और रिवाइज़ करके फिर अगले जो आपके दिन बचेंगे जो भी, उनके अंदर एक दिन के अंदर आप कम से कम तीन सैंपल पेपर और करने की प्रैक्टिस करो। यानी कुल मिलाकर अगर आप यहाँ से प्रैक्टिस करना स्टार्ट करोगे सैंपल पेपर्स की, तो कम से कम दस से बारह सैंपल पेपर आप लोग फिनिश कर सको, ठीक है। सैंपल पेपर GAUR CLASSES के भी अवेलेबल हैं, अगर आपके पास कोई और सैंपल पेपर है आप उससे करो प्रैक्टिस, लेकिन प्रैक्टिस करो। मेन बात है कि बस आपको प्रैक्टिस करनी है, जितने ज़्यादा से ज़्यादा सैंपल पेपर कर सकते हो उतने ज़्यादा से ज़्यादा सैंपल पेपर करो। और सैंपल पेपर करने के बाद ये नहीं कि हो गया सैंपल पेपर ख़त्म करो, सैंपल पेपर करने के बाद अपनी गलतियाँ को उसमें राउंड अप करो, ठीक है। उनको मार्क करो कि यहाँ पर इस जगह आपको परेशानी आई थी, इस जगह आपकी गलती हो रही थी। टाइम नोट करो कि आपने कितनी देर के अंदर सैंपल पेपर अपना फिनिश किया है। अगर आपको तीन घंटे से ज़्यादा लग रहे हैं, तीन घंटे नहीं ढाई घंटे से ज़्यादा लग रहे हैं, तो that means वहाँ पर अभी कहीं ना कहीं लैक कर रहे हो। ढाई घंटे के अंदर आपको अपना पेपर फिनिश करना है ताकि आधा घंटा आप रिवीजन के लिए लेकर चलो। रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपके कुछ मार्क्स सेव कर सकता है। रिवीजन के अंदर कई बार छोटी मोटी गलतियाँ होती हैं, उन गलतियों को आप ठीक कर सकते हो। कहीं आपने कोई ग्राफ बनाया है, कोई पिक्चर ड्रॉ करी है, उसमें कोई चीज़ मिस रह गई है, आपने कंप्लीटली नहीं लिखा है अभी तक, उसको आप ठीक कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप तभी कर पाओगे जब अपना पेपर ढाई घंटे के अंदर कंप्लीट कर पाओगे। और उसके लिए अगर आप सैंपल पेपर की प्रैक्टिस सही तरीके से करोगे, एक टाइम इकट्ठा लेकर चलोगे कि तीन घंटे आप जब प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। उन तीन घंटे वो तुम्हारे अपने लिए होने चाहिए, अपने एग्ज़ाम के लिए होने चाहिए। उस बीच में कोई मम्मी पापा भाई बहन कोई भी आपको डिस्टर्ब ना करे। बता के उनको बैठो और अपने काम सारे फ्री करके फिर आप बैठो, ताकि बीच में आप डिस्टर्ब ना हो, ठीक है। फ़ोन, टैबलेट जो भी आप यूज़ करते हो, लैपटॉप वैपटॉप सब साइड में रखो, सब स्विच ऑफ होने चाहिए। यानी बिल्कुल एग्जामिनेशन का जैसा माहौल होता है वैसे आप बना के चलोगे तो डेफिनेटली आप इस टारगेट को अचीव कर सकते हो।
तो ये सारी जो बातें मैंने आपको बताई हैं, इन सब बातों को फॉलो करोगे तो मेरे हिसाब से आपकी तैयारी अब बिना पैनिक हुए अब बड़े आराम से आप तैयारी कर सकते हो। आपने कुछ अभी तक किया है या आपने थोड़ा बहुत किया है या आपने सब कुछ किया है, दोनों तरीके के स्टूडेंट्स के लिए मैंने अपना तरीका बता दिया है। आप इसमें कुछ थोड़ा बहुत चेंजेस करना चाहते हैं, आप अपने तरीके से कुछ बनाना चाहते हैं तो अपने तरीके से बनाइए, लेकिन बस मोटिव मेरा भी यही है और आपका भी यही है कि एग्ज़ाम के अंदर आपके मार्क्स अच्छे से अच्छे आए। और उसके लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज़ है वो हमने कल से स्टार्ट कर दी है, तो उसमें आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कोशिश करो कि जो क्वेश्चन मैं आप वहाँ पर करवाने वाला हूँ वीडियो को पॉज करो, आप पहले खुद करो, खुद करके फिर चेक करो कि आपने सही करा है या नहीं करा है। तो आपके एग्ज़ाम की preparation की हेल्प करने में मैंने अपनी तरफ से जो मैं कर सकता था पूरे साल मैंने कोशिश करी है कि आप लोगों को कंटेंट सारा का सारा मिलता रहे। तो क्लास ट्वेल्थ की जो रेगुलर वीडियोस हैं उसकी प्लेलिस्ट भी आपके पास अवेलेबल है, वन शॉट की सीरीज़ भी अवेलेबल है, एमसीक्यू सीरीज़ भी अवेलेबल है, केस स्टडी सीरीज़ भी अवेलेबल है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज़ है वो भी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। और पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर थे बोर्ड के, उनका सॉल्यूशन भी आपको एक दो दिन के अंदर मिल जाएगा। प्लस जो भी वन शॉट मैंने अब तक कराए हैं उन सबको कंपाइल करके एक पूरा एक video बना दिया है। वो काफ़ी लंबी video है, लेकिन तो आप जैसा कंफर्टेबल हो, आप अलग अलग चैप्टर्स वाले देखना चाहते हैं या फिर आप इस एक video से ही पूरा रिवीजन करना चाहते हैं, जैसा भी आपको हो, आपको बस करना क्या है, कुछ ज़्यादा कुछ खास नहीं करना, आपको बस अपना यूट्यूब ओपन करना है। यूट्यूब पे जब आप जाओगे तो जब आप चैनल को जाओगे, gaur classes के चैनल पर जाओगे तो प्लेलिस्ट के अंदर आपको ये सारे के सारे प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, ठीक है, जिसमें आप उसके लिए बस आपको करना क्या होगा, तो इसमें जब आप प्लेलिस्ट में जाओगे आप, तो उस प्लेलिस्ट के अंदर, इस प्लेलिस्ट के अंदर आपको ये तो इलेवेंथ क्लास के हो गए, एक ये हमारे पास प्लेलिस्ट है दो हज़ार बाईस तेईस one shot series applied mathematics class twelfth, ठीक है। उसके बाद फिर जैसे मुझे ट्रिप पे नहीं जाना, case studies class twelfth, important MCQ series applied mathematics class twelfth, और उसके अलावा उसके बाद ये दो हज़ार बाईस तेईस class twelfth applied mathematics, इसके अंदर सारे एक सारे आपको video मिलेंगे। 171 वीडियोज़ इसके अंदर हैं, यानी पूरा का पूरा जो कंटेंट है ट्वेल्थ क्लास का वो इसके अंदर अवेलेबल है। तो जैसे भी आपकी रिक्वायरमेंट होगी, मेरी तरफ से मैंने आपको कोशिश करी है कि सब तरह का कंटेंट मैं अवेलेबल करा सकूं। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज़ है उसकी उसकी प्लेलिस्ट आपको इसमें भी नहीं मिलेगी क्योंकि वो स्टार्ट होनी है। तो ये सारा का सारा कंटेंट आपके पास है, बस आपको सिर्फ मेहनत करनी है, अपने board exam की तैयारी अच्छे से करनी है और उसमें जितना भी मेरी तरफ से पॉसिबल होगा योगदान मैं अपनी तरफ से करता रहूँगा। आज की इस video में इतना ही। Thanks to all of you.